लीजिए। सो चलिए हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और फर्स्ट क्वेश्चन जैसे आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और यहाँ पे देख पा रहे होंगे क्या करा है कि मांग के नियम का संबंध है, इनमें से कौन सा राइट ऑप्शन होगा, जैसे कि आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। सो फाइनल राइट ऑप्शन क्या होगा, राइट ऑप्शन की बात करें ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। अगर पता है आप सभी को तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो मूल्य और मांग के बीच। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा करा कि सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि है, सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि है। सो फाइनल क्या राइट ऑप्शन होगा, चार ऑप्शन जैसे दिख रहे होंगे। Final option will be the option number A, that's mean स्फीति। स्फीति जो है वो क्या है, सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि है। Now moving on the next question, question number third क्या कर रहा है कि औसत उत्पादन वक्र की आकृति होती है। औसत उत्पादन वक्र की आकृति इनमें से कौन सी होती है, ऑप्शन तो देख पा रहे होंगे आप लोग। तो फाइनल राइट ऑप्शन की बात करें ऑप्शन इस क्वेश्चन का बी हो जाएगा ना उल्टे यू की। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर करा किस परिस्थिति में उत्पादन संभावना वक्र दाईं ओर खिसक जाती है, यानी कौन सी परिस्थिति होता है जिसके कारण जो होता है उत्पादन संभावना वक्र जो होता है वो दाईं ओर खिसक जाता है। सो फाइनल राइट ऑप्शन क्या होगा, फोर का राइट ऑप्शन की बात करें ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, केवल ए और सी, यहाँ पे ए और सी जो है राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, संसाधनों की वृद्धि से और तकनीक में सुधार से। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या करा कि पूर्ण प्रतिस्पर्धी बाजार में औसत आगम जो कि ए आर और सीमांत आगम जो कि एम आर है एवं मूल्य जो है पी के बीच का संबंध क्या है। सो इन तीनों के बीच का संबंध क्या हो जाएगा, जैसे कि आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। So final right option will be the option number D, that's mean P is equal to A R is equal to M R will be the option number D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है, सिक्स क्वेश्चन करा है कि कारक लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद को कहते हैं, यानी कारक लागत जो होता है उस पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद जो होता है उसको क्या कहते हैं। सो ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो सिक्स का right option option number B जो है राष्ट्रीय आय। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन करा है कि सकल घरेलू उत्पाद की गणना से गणना में सम्मिलित किया जाता है केवल, यानी यहाँ पे कौन सा राइट ऑप्शन जो है सही होगा इस अकॉर्डिंग, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो सेवन का right option option number A हो जाएगा, यानी अंतिम वस्तुओं को, ठीक है, अंतिम वस्तुओं को क्या होता है सकल घरेलू उत्पाद की गणना में सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। चलिए केवल अंतिम वस्तु को। चलिए क्वेश्चन नंबर एट करा है यदि पूरक वस्तु के मूल्य में कमी आती है, ठीक है, पूरक वस्तु के मूल्य में जो कमी आती है तो वस्तु की मांग जो है क्या होती है, जैसे ऑप्शन आपके सामने दिख रहे होंगे। तो आठ का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो ऑप्शन एस क्वेश्चन का ए हो जाएगा, यानी बढ़ती है, ठीक है, क्या हो जाएगा आठ का ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन कराया कि इनमें से किससे जो है संसाधन भूमि के अंतर्गत नहीं रख सकते हैं, ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने। सो फाइनल राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा नाइन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी मशीन। चलिए क्वेश्चन नंबर दस करा है अंतिम ऋणदाता किसे कहा जाता है, अंतिम ऋणदाता जो है किसे कहा जाता है, तो ए बी सी डी के रूप में ऑप्शन दिया हुआ है। तो final right option option number will be the option number D, that's mean भारतीय रिजर्व बैंक को। आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह करा है निम्न में जो है कौन सी आर्थिक क्रियाएं अर्थव्यवस्था की अध्ययन सामग्री के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है। यहाँ पे जो अर्थव्यवस्था के जो नाम दिए हुए हैं इनमें से जो क्रियाकलाप दिए हुए हैं आर्थिक क्रिया, तो इनमें से कौन सी जो है अर्थ, क्या कहते हैं अर्थशास्त्र की अध्ययन सामग्री के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है। So final right option will be the option number C, that's mean A और बी, ए और बी यानी राइट ऑप्शन बिल्कुल सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह करा है कि आर्थिक क्रियाओं के निम्न में से कौन से प्रकार है। सो क्या जाएगा, चारों में से राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन इस क्वेश्चन का डी हो जाएगा, इनमें से सभी, ठीक है। उत्पादन, क्या कहते हैं, उपभाग, फिर उसके बाद विनिमय एवं निवेश। So right option option number will be the option number D, that's mean इनमें सभी। Now moving on the next question, question number thirteen is asking to you that समष्टि, समष्टि जो है अर्थव्यवस्था के अंतर्गत जो है निम्न में से वो जो है किसका अध्ययन किया जाता है। सो पता आप सभी को पढ़े होंगे तो समष्टि अर्थव्यवस्था में जो अध्ययन किया जाता है वो किस चीज़ का किया जाता है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी का किया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय आय, कुल, कुल उत्पादन और पूर्ण रोजगार, सो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है क्या व्यष्टि, व्यष्टि जो है अर्थव्यवस्था, यहाँ पे समष्टि हो जाता है, यहाँ पे व्यष्टि अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था की शाखाएं जो कौन कौन सी है, यानी कौन सी है यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से। सो फाइनल राइट ऑप्शन क्या होगा, चौदह का राइट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, उपयुक्त सभी, यहाँ पे क्या होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है कि उत्पादन के निम्न में जो है कौन से साधन है, उत्पादन के निम्न में कौन से साधन है। तो देखिए ध्यान से ऑप्शन को, तो पंद्रह का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो पंद्रह का राइट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, इनमें से सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या करा है, निम्नलिखित में जो कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है, निम्नलिखित में कौन उत्पत्ति का जो साधन नहीं है। सो राइट ऑप्शन क्या होगा, सिक्सटीन का राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन इस क्वेश्चन का सी हो जाएगा, यानी मुद्रा जो है वो उत्पत्ति का जो साधन नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है कि उत्पादन संभावना वक्र, उत्पादन संभावना वक्र जो इनमें से कौन सा राइट हो जाएगा। सो ऑप्शन को एक बार अच्छी तरह से आप लोग रीड कर लीजिए। So final right option option number will be the A, that's mean अक्ष की और नातेदार, ना, अक्ष की और नतोदर होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन यहाँ पे सत्रह हो चुका है। उसके बाद क्वेश्चन अठारह क्या करा है कि उस वक्र का नाम बताएं, उस वक्र का नाम बताएं जो आर्थिक समस्या दर्शाता है, ठीक है। उस वक्र का नाम बताएं जो आर्थिक समस्या दर्शाता है। सो फाइनल चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। तो राइट ऑप्शन की बात करें ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का डी होगा, नहीं उत्पादन संभावना वक्र, क्या जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस का है, क्या कह रहा है कि निम्न में कौन सा कथन सही है, इनमें से कौन सा कथन सही है आपको चुनना है। सो उन्नीस का राइट ऑप्शन क्या ऑप्शन नंबर डी होगा, नहीं उपयुक्त सभी जो कथन जो है वो बिल्कुल सही है, ऑप्शन इस क्वेश्चन का डी हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस क्या करा कि उपयोगिता, उपयोगिता की निम्न में कौन सी विशेषताएं हैं, ठीक है। उपयोगिता की निम्न में से कौन सी विशेषताएं हैं। सो बीस का क्या होगा, बीस का राइट ऑप्शन बात करें तो final right option option number will be the option number D, that's mean उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। उपयोगिता के निम्न में से कौन सी विशेषताएं हैं तो उपयुक्त सभी ऑप्शन डी हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन इक्कीस कह रहा है कि किसी वस्तु किसी वस्तु में मानवीय आवश्यकता की पूर्ति की क्षमता को कहते हैं। आप यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं। सो इक्कीस का क्या जाएगा? इक्कीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, नहीं उपयोगिता। क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन बाईस का कि एक वस्तु की सभी इकाइयों से प्राप्त होने वाली उपयोगिता के योग को क्या कहते हैं? सो यहाँ पे ऑप्शन को आप लोग पढ़ ही लीजिए और क्या कहते हैं, बस आप लोग पता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो final right option will be the option number B, that's mean कुल उपयोगिता। आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन तेईस करा कि उपयोगिता का कर्मवाचक जो सिद्धांत जो है किसने दिया? सो उपयोगिता का कर्मवाचक सिद्धांत जो दिया था वो किसने दिया था? वो दिया था हिक्स एवं एलन ने। ऑप्शन इस क्वेश्चन का सी हो जाएगा, ठीक है। तेईस को क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। कह रहा है कि अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या जो कौन सी है, इसकी जो केंद्रीय समस्या है अर्थव्यवस्था की, तो वो कौन सी है? सो फाइनल राइट ऑप्शन क्या होगा? चौबीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी आर्थिक विकास जो है इसकी केंद्रीय समस्या है किसकी? तो अर्थव्यवस्था की। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या करा है कि आवश्यक आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच जो होती है वो क्या होती है? आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच क्या होती है? तो final right option option number will be the option number A, that's mean शून्य। शून्य होती है किसकी? तो आवश्यक वस्तु की मांग की लोच। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस करा, मांग की कीमत लोच से अभिप्राय है, यानी यहाँ पे क्या राइट ऑप्शन होगा? मांग की जो कीमत वो लोच से अभिप्राय क्या अभिप्राय है? सो राइट ऑप्शन क्या होगा? यहाँ पे छब्बीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कीमत में परिवर्तन के कारण मांग परिवर्तन। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन सताईस करा कि निम्नलिखित में जो है सही अंकित कीजिए। यहाँ पे जो कौन जो है वो सही अंकित होगा, तो जैसे कि आपके सामने ऑप्शन दिख रहे होंगे। तो फाइनल राइट ऑप्शन क्या होगा? राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे right option option number A हो जाएगा, यानी T B C is equal to T C minus T F C. चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अट्ठाईस क्या करा है? क्वेश्चन अट्ठाईस करा है कि निम्नलिखित में जो है किसके अनुसार किसी वस्तु की कीमत मांग और पूर्ति की शक्ति द्वारा निर्धारित होती है? ऑप्शन को आप सामने तो जैसे कि दिख ही रहेंगे होंगे, दिख ऑप्शन यहाँ पे चार में से राइट ऑप्शन की बात करें तो ट्वेंटी एट का right option option number C जो है मार्शल, क्या ऑप्शन नंबर सी मार्शल। आगे क्वेश्चन नंबर उनतीस करा है, कीमत उस बिंदु पर निर्धारित होती है, कीमत उस बिंदु पर निर्धारित होती है जहां, अब यहाँ पे ऑप्शन तो दिया हुआ है, अब देखिए जहां क्या हो जाएगा, तो जहां हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वस्तु की मांग और वस्तु की पूर्ति बराबर होती है। कीमत उस वस्तु उस बिंदु पर निर्धारित होती है जहां वस्तु की जो मांग और वस्तु की पूर्ति जो है वो बराबर होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस करा है, प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है? प्रवाह के अंतर्गत जो है निम्नलिखित में कौन शामिल है? सो थर्टी का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है, यानी इनमें सभी। क्वेश्चन नंबर इकतीस करा है कि वास्तविक प्रवाह के अंतर्गत, वास्तविक प्रवाह के अंतर्गत जो है निम्नलिखित में कौन शामिल है? सो फाइनल क्या होगा? इकतीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा सी, यानी ए और बी दोनों। आगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस कराया कि परिवार परिवार फर्मों को निम्नलिखित में कौन सी सेवाएं प्रदान करते हैं? परिवार जो वो फर्मों को जो वो कौन सी सेवा जो प्रदान करती है? सो राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो बत्तीस का राइट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगी, यानी उपयुक्त सभी, क्या होगा? Option number D. Question number तैंतीस कराया कि तीन क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में कौन शामिल है? तो ऑप्शन क्या होगा? तैंतीस का राइट ऑप्शन, ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा डी हो जाएगा, यहाँ पे भी इनमें सभी हो जाएगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। तो चलिए हम लोग चौंतीस क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौंतीस आगे, आगे आप देख पा रहे होंगे चार क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में कौन शामिल है? सो ऑप्शन को यहाँ पे अच्छी तरह से देख लीजिए। सो चौंतीस का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो क्या आएगा? चौंतीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, यानी क्या होगा? परिवार, सॉरी ऑप्शन नंबर सी, यानी परिवार कोमा फर्म कोमा सरकार कोमा विदेशी क्षेत्र है, ठीक है, ये हो जाएगा चार क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में कौन शामिल है? सो ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस करा के चार क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था के चक्रीय प्रवाह में संतुलन के लिए शर्त निम्न में से कौन सी है? सो ऑप्शन आपके सामने है और यहाँ पे चुनिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। सो पैंतीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, यानी C plus I plus G plus bracket X minus M bracket close, option यहाँ पे सी हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस करा है कि प्राथमिकता क्षेत्र में सम्मिलित, प्राथमिकता क्षेत्र में सम्मिलित जो होता है इनमें से क्या होता है? सो फाइनल क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन की बात करें छत्तीस का राइट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे छत्तीस का क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए, इनमें से सभी, ठीक है, क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। आगे उसमें सैंतीस करा है कि समष्टि अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सा अध्ययन जो विषय सम्मिलित है? ठीक है, समष्टि अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सा अध्ययन जो विषय सम्मिलित है? सो फाइनल राइट ऑप्शन क्या होगा? सैंतीस का ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस करा कि व्यापक अर्थव्यवस्था की निम्नलिखित में कौन सी उपयोगिता है? देखिए ऑप्शन को ध्यान से। सो अड़तीस का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो क्या होगा? अड़तीस का ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, इनमें सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर उनचास करा समष्टि अर्थव्यवस्था के निम्नलिखित में कौन सी सीमाएं हैं? समष्टि अर्थव्यवस्था की निम्नलिखित में कौन सी सीमाएं हैं? सो ऑप्शन को एक बार देख लीजिए आप लोग। सो उनचालीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ए और बी दोनों। क्वेश्चन चालीस करा है कि सामूहिक मांग का प्रमुख घटक जो है इनमें से कौन सा है? देखिए ऑप्शन को ध्यान से आप लोग। सो चालीस का ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी डी हो जाएगा, ठीक है, इनमें से सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर इकचालीस करा है कि एमपीसी का नाम जो है, फिर एमपीसी का जो मान जो वो होता है, यानी क्या मान होता है एमपीसी का, ऑप्शन को देख लीजिए यहाँ पे। सो फाइनल इकच्चे, सॉरी फाइनल इकचालीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे भी सी हो जाएगा, ठीक है, जीरो से अधिक किंतु एक से कम, यानी अनंत हो जाएगा। सॉरी मतलब ऑप्शन में डी अनंत दिया हुआ है, यानी जीरो से अधिक किंतु एक से कम, यहाँ से ऑप्शन इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस करा है कि यदि एमपीसी बराबर जीरो पॉइंट फाइव तो गुणक जो है के हो, होगा, यानी यहाँ पे एमपीसी अगर बराबर फाइव दिया रहेगा तो इसका गुणक जो के उसका मान क्या हो जाएगा? सो क्या हो जाएगा? बयालीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी दो हो जाएगा, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे तैंतालीस करा है कि यदि एमपीसी बराबर जीरो वन फाइव और आरंभिक विनियोग जो है एक सौ करोड़ है तो अर्थव्यवस्था में कुल आय में वृद्धि होगी, ये कितनी होगी? सो देख लीजिए यहाँ पे ऑप्शन को आप लोग, तैंतालीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी दो सौ करोड़, जैसे कि आपने यहाँ पे इसका फॉर्मूला के अकॉर्डिंग देख ही लिए होंगे, ठीक है। यहाँ पे दो जाएगा तो यहाँ पे जो है एम पी सी बराबर जीरो वन फाइव रहेगा आरंभिक विनिमय में, और एक सौ करोड़, एक सौ करोड़ तो अर्थव्यवस्था में जो कुल जो है वृद्धि हो जाएगी वो हो जाएगी दो सौ करोड़, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौवालीस क्या करा कि अवस्फीतिक अंतराल किसकी माप जो है बताता है। ऑप्शन को देख लीजिए यहाँ पे चौवालीस का क्या हो जाएगा, चौवालीस का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है, न्यून मांग की। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या करा है, देखिए ध्यान से, करा है कि न्यून मांग की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं। ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। सो पैंतालीस का राइट ऑप्शन की बात करें, ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का सी हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों। ऑप्शन को आप लोग अच्छी तरह से रीड कर लीजिए और यहाँ पे टिक आउट कर लीजिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। क्वेश्चन छियालीस करा है कि न्यून मांग के उत्पा न्यून मांग के उत्पन्न होने के निम्नलिखित में जो कौन से कारण है, इनमें से कौन सा कारण है। ऑप्शन तो आपके सामने दिए हुए हैं। सो फाइनल ऑप्शन करते हैं, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी हो जाएगा। क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन सैंतालीस करा है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है सही है। ऑप्शन को देख लीजिए यहाँ पे अच्छी तरह से। सो सैंतालीस का final option option number will be the D, that's mean उपयुक्त सभी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस करा है कि पूर्ण रोजगार के आगे को सामूहिक मांग तथा पूर्ण रोजगार वाली सामूहिक मांग के अंतर को व्यक्त करता है। सो फाइनल राइट ऑप्शन की बात करेंगे अड़तालीस का क्या होगा, अड़तालीस का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यानी स्फीतिक अंतराल। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचास करा कि अतिरेक मांग उत्पन्न होने के लिए जो है होने के निम्नलिखित में कौन से जो कारण है। सो ऑप्शन को एक बार अच्छी तरह से आप लोग देख लीजिए यहाँ पे। तो फाइनल उनचास का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो उनचास का राइट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन पचास करा है कि अवस्फीतिक अंतराल की दशाएं हैं, इनमें से कौन सा राइट ऑप्शन होगा। सो पचास का राइट ऑप्शन की बात करें, ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन इक्यावन करा है कि केंद्रीय बैंक अर्थव्यवस्था में आर्थिक स्थिरता प्राप्त करने के लिए मौद्रिक जो है नीति द्वारा निम्नलिखित में किसे नियंत्रित किया जाता है। सो चार ऑप्शन आप सामने दिया हुआ है। इक्यावन का राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो इक्यावन का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें सभी। क्वेश्चन बावन करा है कि केंद्रीय बैंक में बैंक निम्न में किसके द्वारा जो है मात्रात्मक साख साख पर नियंत्रण रखता है। सो ऑप्शन यहाँ पे चार, चार दिया हुआ आपके सामने। सो बावन का राइट ऑप्शन की बात करें तो क्या होगा, बावन का ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन करा है कि गुणात्मक साख नियंत्रण के अंतर्गत निम्नलिखित में जो है किस किसे शामिल जो है किया जाता है। ऑप्शन तो आपके सामने दिख रहे होंगे। सो देखिए यहाँ पे सोच के बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो फाइनल राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो तिरपन का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी। क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौवन करा है कि न्यून मांग को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में कौन से मौद्रिक उपाय जो है किए जा सकते हैं। ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पे।
सो चौवन का राइट ऑप्शन की बात करें ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का डी होगा, इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन क्या करा, स्फीतिक अंतराल को ठीक करने के लिए प्रमुख राजकोषीय उपाय जो है इनमें से कौन से है, यानी कौन से हैं। सो ऑप्शन को एक बार अच्छी तरह से देख लीजिए। सो फाइनल राइट ऑप्शन की बात करेंगे तो पचपन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी इनमें सभी। यहाँ पे भी क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन छप्पन करा कि स्फीतिक अंतराल को ठीक करने के लिए उपयुक्त मौद्रिक उपाय जो है कौन से इनमें से। सो छप्पन का देख लीजिए, तो यहाँ पे भी छप्पन का भी क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन समाप्त होने वाला है और देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन। यदि अर्थव्यवस्था में आय का संतुलन जो है स्तर पूर्ण रोजगार के स्तर से पहले निर्धारित हो जाता है, तब इससे जो कहा जाता है वो क्या कहा जाता है। सो फाइनल राइट ऑप्शन की बात करें तो संतावन का ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए जगह न्यून मांग की दशा। आगे बढ़ते क्वेश्चन अंठावन करा है, कीन्स ने अर्थव्यवस्था में न्यून मांग की दशा को किस नाम से पुकारा। सो ऑप्शन को देख लीजिए यहाँ पे अंठावन का राइट ऑप्शन की बात करें ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का बी हो जाएगा, यानी अपूर्ण रोजगार संतुलन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन उनसाठ करा है कि व्यापार व्यापार चक्र के उत्पन्न होने के निम्नलिखित में कौन से कारण है। सो उनसाठ का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों। क्वेश्चन साठ करा है देखिए यहाँ पे, और जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, न्यून मांग को ठीक करने के निम्नलिखित में कौन से उपाय हैं। सो ऑप्शन यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। सो एक साठ का ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों। क्या होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। तो यहाँ पे हम लोग सिक्सटी क्वेश्चन जो है पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप लोग को एडमिशन जिसको भी करना है तो जल्दी से इस नंबर पे कॉल करके अपना एडमिशन करवा लीजिए, eight two one zero seven seven five three zero six ये व्हाट्सअप नंबर है, चाहे इसमें कॉल करके या फिर मैसेज करके अपना एडमिशन करवा सकते हैं, जहाँ पे complete notes, PDF, chapter wise video सारा चीज़ बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा। तो जल्द से जल्द एडमिशन करवा लीजिए और जो भी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा। आपके स्क्रीन पर अगर वीडियो आ रहा है तो देख लीजिए। और चलिए यहीं तक वीडियो को समाप्त करते हैं, जब तक के लिए मिलेंगे नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching.